हेलो दोस्तों, Raj Halwai recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai recipe में आज हम बनाएंगे पालक पकौड़ा। पालक पकौड़ा या Mix pakora इसे ही कहते हैं। तो हलवाई कैसे बनाते हैं आज हम आपको बना के दिखाते हैं, वो भी छोटी क्वांटिटी में। तो एक गुट्टी हमने पालक लिया है, इसको काट कर देंगे। ये थोड़ा सा बहुत बारीक नहीं काटना होता, थोड़ा सा मोटा मोटा ही काटना होता है, इसके पत्ते पूरे नज़र आने चाहिए। तो इस तरह हमने कट कर लिया है, इसको थाल में निकाल लेंगे, हम थाल में ऐड कर लेंगे। उसके बाद में इधर हमने हरी मिर्च और दो प्याज छील के, दो आलू छील के और लहसुन छील के लिया है। उसके बाद में ये जो है प्याज कट करके दिखाएंगे, थोड़ा लच्छा जैसा काटना होता है। ये देखिए पतला पतला हमने जो है प्याज काट दिया है। इस तरह हम पतले पतले चीर लेते हैं। जो इसका लच्छा होता है इसे ये देखिए इस तरह ये लच्छे निकल आते हैं। ये लच्छा जैसा हमने प्याज काटना है। तो ये हमने सारा कट के तैयार कर लिया है। उसके बाद में हम आलू भी बिल्कुल लच्छा काटेंगे। पहले हम पतले पतले पीस में काट लेते हैं, इस तरह पतले पतले हम पहले चीर लेते हैं। उसके बाद में हम सारा जो चीरा हुआ पीसेज हैं इसको वे इकट्ठा रख के और बिल्कुल पतला पतला लच्छा काट देते हैं। लच्छा आलू इसे कहते हैं। तो लच्छा पतले पतले साइज में, ऐसे अदरक भी हम पतले पतले साइज में काटते हैं। तो ये इस तरह हम लच्छा आलू काट लेंगे। हलवाई का जो पकौड़ा होता है इस तरह बनता है। इस तरह आलू काटते हैं, इस तरह प्याज काटते हैं। ये देखिए ये बिल्कुल पतला पतला पीसेज में हमने काट दिए हैं। बिल्कुल हमने सारा आलू कट कर दिया। अब ये लहसुन मिर्चा है, लहसुन छिला हुआ है, मिर्चा हमने डंडी पीछे की तोड़ दी है। उसके बाद में इसको हम मिक्स मिक्सी में बैटर बना लेंगे, जो है मिक्सी कर लेंगे, लहसुन और मिर्चा इकट्ठा मिक्सी कर लेंगे। उसके बाद में ये हमने कढ़ाई में पानी ऐड किया है, टूटी खोल दिया है। पालक, प्याज और आलू हम इकट्ठा अच्छी तरह धो लेंगे इसको, जिससे इसका जो है पानी में से जो मैल निकल जाए। ये देखिए हमने सारा धो के और इस थाल में ऐड किया है।
पालक हम बहुत बारीक नहीं काटते, थोड़ा सा मोटा ही होता है। उसके बीच में लहसुन और ये हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने बनाया है, कम से कम दस दस पीस हमारे मिर्च के थे और एक गंडी लहसुन की थी। उसके बाद में पेस्ट ऐड किया, एक चम्मच हमने साबुत धनिया ऐड किया, एक चम्मच हम इसमें जीरा ऐड किया है। उसके बाद में ये अजवाइन ऐड कर दिया, ये अजवाइन है तो ये अजवाइन ऐड कर दिया। उसके बाद में ये नमक एक चम्मच इसमें ऐड कर दिया। लाल मिर्च थोड़ा सा हमने ऐड किया है क्योंकि हमने हरी मिर्च ऐड किया है। लेकिन जो पालक के पकौड़े होते हैं, नून मिर्च थोड़ा सा करारा होना चाहिए, फिर ये नून मिर्च थोड़ा सा तीखा होना चाहिए, तब हमारे पालक के पकौड़े स्वादिष्ट लगते हैं। इसमें बेसन हम ऐड करेंगे ढाई सौ ग्राम तक, तो ये हम ढाई सौ ग्राम तक बेसन इसमें ऐड कर दिया है। ढाई सौ ग्राम तक हमने बेसन बारीक ऐड किया है। इसको थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। इसको मिक्स करने के बाद अभी हमें और सामान इसमें डालना है। पहले हम इसको मैश मैश कर लेते हैं। दोनों तरफ से बिल्कुल हम सारा बेसन और सारे मसाले बीच में हम मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह। इसको गूंद लेते हैं बेसन और ये बेसन थोड़ा इसमें हमें कम लग रहा है तो थोड़ा बेसन हम और ऐड कर देते हैं। लगभग पचास ग्राम हमने बेसन दोबारा ऐड कर दिया है। उसके बाद में थोड़ा सा जब बेसन रहता है तो पकौड़े में पूरी सफाई आती है और देखने में और खाने में भी पूरा टेस्ट बनता है। तो ये हमने बेसन और ऐड कर दिया है। उसके बाद में इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर दिए हैं। उसके बाद में ये थोड़ा सा हमने कॉर्न फ्लोर, मतलब हमने छोटे चम्मच से दो चम्मच इसमें ऐड के लिया किया है तीस ग्राम तक। कॉर्नफ्लोर से होता है पूरी सफाई होती है और फुलावट भी बढ़िया आता है, खस्ता भी बढ़िया रहता है। उसके बाद में इसमें हम लगाएंगे बेकिंग पाउडर, जो हाफ चम्मच लगाएंगे। इससे जो होता है पकौड़े अच्छी तरह फूल जाते हैं, फूलने के साथ ये खस्ता भी हो जाते हैं। उसके बाद में इसमें बेकिंग पाउडर के ऊपर पानी डालना ज़रूरी होता है, तभी इसका पावर काम करता है। तो इसको मिक्स करके और ये सारा मसाला हमने मिक्स करके बिल्कुल ये गूंद के तैयार कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल ये मिक्स हो चुका है। प्याज जो है और आलू पालक सारा हमने मिक्स करके तैयार कर दिया। गैस ऑन करके अब हम कढ़ाई रखे हैं। कढ़ाई में अपना हम तेल ऐड किए हैं जिसमें हमें फ्राई करना है।
तेल गरम हो चुका है। अभी हम छोटे छोटे पीस में कर देते हैं। हलवाई थोड़ा खलरे जो बड़े बड़े पीस में ऐड कर देते हैं, लेकिन हमें थोड़ा बनाना है, घर में बनाना है, इसलिए हम छोटे छोटे पीस में डाल देते हैं। तो इस तरह जो है पालक के पकौड़े बनते हैं हलवाई के। तो ये हमने छोटे छोटे पीस में डाल दिया है कि ये हमारा जो चूरा ना निकले, इसलिए हलवाई बिल्कुल खलर में जो छोड़ देते हैं कढ़ाई में, तो चूरा भी निकलता है, इसलिए हमने ये घर में बनाना है, थोड़ा बनाना है, इसलिए हम छोटे छोटे पीस में निकाल रहे हैं। तो इसको हम इस तरह छोटे छोटे पीस में उठा उठा के तेल में डाल देते हैं। और हाँ, तेल का टेम्परेचर पूरा होना चाहिए। कम टेम्परेचर में डालोगे तो पालक के पकौड़े खस्ता नहीं होंगे, फुलावट नहीं आएगी तो खस्ता भी नहीं होंगे। तो ये देखिए बिल्कुल हमारे ब्राउन कलर के हो भी जाते हैं। हल्का सा ब्राउन हो जाए इतना टेम्परेचर होना चाहिए कि डालते समय थोड़े देर बाद तुरंत ब्राउन हो जाए। तो इस तरह हम ये निकाल लेते हैं इस पीसेज। और ये देखिए इतने पीसेज निकाल दिए हम, दोबारा फिर इसमें ऐड करेंगे। तो छोटे छोटे पीस हम डालते जाएंगे। अब की बार थोड़ी जल्दी जल्दी डाल देंगे। तो इस तरह ये पालक के पकौड़े हलवाई बनाते हैं और ये बहुत टेस्टी बनते हैं। इसमें एक सामान और, अगर आप अनारदाना ऐड करना चाहते हो तो अनारदाना सूखा किराने की दुकान पे मिल जाता है, वो भी इसमें ऐड कर सकते हो। हमने नहीं ऐड किया है। उसके बाद में ये छोटे छोटे पीस डाल के ये ब्राउन हो जब तक हो जाए तब तक ये पीसेज हम सारे निकाल लेते हैं। ये थोड़ा ब्राउन हो जाता है। तेल में टेम्परेचर कम नहीं चाहिए, थोड़ा ज़्यादा चाहिए, तब ये खस्ता बनते हैं, थोड़े तुरंत फूल जाते हैं और फूलने के साथ अच्छी तरह ये अंदर से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इस तरह जो है पालक के पकौड़े हम बनाएंगे। अब जो बचा हुआ हमारा बैटर है, अब हम इस तरह हम पालक पकौड़े सारा निकाल लेंगे। इस तरह डालते जाएंगे तो हमारे पालक पकौड़े बिल्कुल ये तेल में हम ऐड करते रहते हैं। गर्म होता है तेल, बिल्कुल गर्म होना चाहिए और हम ये पालक पकौड़े इस तरह सारा निकाल लेंगे। बेसन जब हम गून लेते हैं, बेसन पालक बीच में गून लेते हैं तो नमक मिर्च ट्राई मार सकते हो, कच्चे से ही ट्राई मार सकते हो, तब आप ऐड करिए, क्योंकि बाद में इसमें नमक ऐड नहीं होता है। तो जब हम गोल गूंदते हैं उसी समय हमें थोड़ा सा ट्राई मार लेना चाहिए कि हमारा नमक मिर्च कैसा है। तो इस तरह हमारे पालक पकौड़े तैयार हो गए।
थोड़े ब्राउन कलर के हो जाएं तो हम निकाल लेते हैं। तो ये हमारे पालक पकौड़े तैयार तो हैं, लेकिन आपको जब खाना हो तो दोबारा भी कर सकते हो। तो ये हमारे पालक पकौड़े बिल्कुल तैयार हैं। छोटे छोटे पीस में अच्छी तरह हमने बना दिया है। बिल्कुल ये पकौड़े हमारे तैयार हैं। आप भी अपने घर में इस तरह पकौड़े बना सकते हो। बिल्कुल सॉफ्ट पकौड़ा बनेगा। इसके लाल हरी चटनी के साथ आप खा सकते हो। ऊपर जो चाट मसाला ऐड करके आप लाल हरी चटनी जो हमारे ये देखिए पास में रखी हुई है। तो ये हमारा जो है पालक पकौड़ा तैयार है। हमको तोड़ के दिखाते हैं आपको। तो ये देखिए ये सॉफ्ट कितना है। तो ये हमने ये पकौड़े इस तरह तोड़ दिए, बिल्कुल ये सॉफ्ट अंदर से फूला हुआ है। उसके बाद में, इसके बाद में जब हमें खाना हो तो ये ठंडा रहता, ठंडा थोड़ी देर पहले निकाल के रख लेते हैं पका के। उसके बाद में हम दोबारा भी पका सकते हैं, इसको और लाल कर सकते हैं, जिससे ये बिल्कुल कुरकुर बन जाता है। दोबारा हमने पका के और ऊपर चाट मसाला डाल के हम इसको चटनी से के साथ बिल्कुल हम सर्व कर सकते हैं। जब हमें खाना हो, कोई मेहमान आए, पहले बना के रख लेते हैं, उसके बाद जब हमें सर्व करना हो तो तुरंत हम गर्म कर देते हैं, दोबारा पका सकते हैं। तेल के टेम्परेचर थोड़ा तेज़ करके और हम दोबारा इस तरह पका सकते हैं। ये दोबारा हमने लाल कर दिया है। अब ये और बढ़िया टेस्टी और कुरकुरा बन गया है, बिल्कुल कुरकुरा बन गया है। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया टेस्टी और कुरकुरा और सॉफ्ट भी बहुत है। अब हमारे पालक के पकौड़े तैयार हैं।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.